जहिन दोस्तो ओलिबल का रिजल्ट आ चुका है आज 25 मई 2021 को आज रिजल्ट ओलिबल का डिकलेर हुआ किस तरीकी से आप देखेंगे इसका पूरा भी थी मैं आपको step by step बताऊंगा इसके लिए आप वीडियो को last तक जरूर देखेंगा देखें रिजल्ट देखने के लिए आप क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पर रिजल्ट वाले सक्षन में जाना होगा इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखें पूरा ओलिबल एलिबल या जिस किसी का आपका रिजल्ट है आप देख सकते हैं Ward and O level पर Click करते ही आप यहाँ पर Fill करेंगे candidate यहाँ पर Role Number wise देख सकते हैं नेम wise भी देख सकते हैं और Restriction नभबर के हिसाब से भी आप देख सकते हैं तो अप देखें मैं यहाँ पर क्या Restriction number की हिसाब से मैं देखना चाहता हूं तो रश्टिश्न नमब्र यहाँ पर मैंने देख़् कर लिकर लिए यहां से एयर ली लिये, इयर लिक गवाद यहां पर देख़्ी जनुरी 2021 का यहां पर मैंने सेलेक्शन कर लिए isक livestream नमबर है D अब का result यहाँ पर आ चुका है और देखे कुछ strength के साथ यहाँ पर यह प्रॉब्लम हो रहा है कि यह result अभी upload means अभी यह process में चल रहा है result means upload हो रहा है इस वज़य से कुछ लोग का भी यह दिखा रहा होगा कि result not uploaded ठीक है इस्टेंड अगर आपको यहाँ पे not uploaded दिखा रहे तो आप ऐसा कीजिए अपना portal पे जाके वहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं, portal पे यहाँ पे क्लिक करेंगे अब portal पे क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए अपना section यहाँ पे login कर लिजिए कि candidate and यहाँ पे अपना registration number and जो password होगा वो password यहाँ पे आप fill कर सकते हो सारे detail fill करने कवाद यहाँ पे आप login करेंगे, login करने कवाद आप यहाँ पे देखिए अपने course section में आप यहाँ पे course section में जाएंगे आपका जो courses रहेगा और यहाँ पे view detail में आप जाके भी click कर सकते हैं आपको यह पूरा पूरा यहाँ पे पता चल जाएगा ठीक है, तो आपका किस exam में pass हो पाए है किस exam में pass नहीं हो पाए है यहाँ पे देखिए आपका जो result हो upload हो रहा है, इस वज़े से यहाँ पे देखिए, unveilable यहाँ पे देखा रहा है not available दिखा रहा है क्योंकि यह सारा चीज आपका हो चुका है ठीक है, इस वज़े से आप delay ना करें और अपना result चेक करते हैं आप चेक करके मुझे यह बता है कि किसका result upload हो पा है किसका नहीं comment box में बताना नहीं भूलिएगा इसी तरीके इस जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जोड़ सकते हैं मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद